ये कौन सा प्लाइनित है? सिर्फ बेकार सा सकोटिश मौसम दिख रहा है हां लेकिन बेकार सकोटिश मौसम सकोटिश मूर्स पर साइट सिन के लिए पॉफेक्ट है कौन? मौर्स सकोटिश के मशूर रोलिंग हिल्स घास और डरावने मौसम से ढखे हुए और हम उन पर हाइकिंग कर सकते हैं स्कॉर्टुआ तक गले में किच-किच देखा इस मौसम ने तुम्हें बिमार कर दिया हम अंदर ही रहते हैं और गेम्स खेलते हैं स्कॉर्टुआ एक शिकर है जहां का नसारा कमाल है हम स्कॉर्टिश शहर और गाव क्यों नहीं घूम सकते शायद उनके पास कोई इंटरनेशनल सुमस लामस फिगर हो क्या तुम सिर्फ और सिर्फ सुमस लामस के बारे में सोच सकते हो नहीं नहीं चलो साइट स्विंग करते हैं ओ रुक ये एक मिनिट रुक ये आपने अंदर चाता खोला जानते नहीं ये बैड लग होता है अब तो पक्का कुछ ना कुछ बुरा होगा बहुत बुरा हुआ पर मैं बारिश में बहुत सारी हाइकिंग करना चाहता था वैसे यहां की बस्ती में देखने और घूमने लाइक बहुत कुछ है ओ कम आन बैन ऐसे कुद्रत के करिश्मों का तज़्यूरबा लेने के लिए अपने कमफर्ट जोन से बाहर निकरना ज़रूरी है मुझे पसंद है अपना कमफर्ट जोन अखेली घूमते हुए मज़े करना लेकिन थोड़ा ध्यान रखना मोर्स में से स्कॉर तो है मशूर चीज नहीं है क्या मतलब है यहां रूप बतलने वाले केलपीज और भूत्या शिकारी हर्ण और शैतानी गुत्ता ब्लाक शॉक भी है मज़े करना केलपीज भूत्या शिकारी हर्ण लाक शॉक हाँ कुछ लोग तो दलदल के पास भी घुमना पसंद करते हैं लगता है जादूी स्कॉर्टू से कोई बच नहीं सकता नहीं स्कॉर्टूआ ये थोड़ा बहतर था ये वाच कुछ अजीव हरकत कर रहा है इस शांदार स्कॉर्टिश मौसम की एक और खूबी होगी तो अब वाच से ध्यान हटाओ और इन खूबसुरत नजारों के मज़े लो खूबसूरत नजारे यहां तो कुछ नजर ही नहीं आ रहा है ये कोरा इससे भयानक नहीं बन सकता वहाँ देखो एक वोल्कानिक ग्लेन वाँ धेर सारी घास ये सब कहा देखने को मिलती है एक शांदार चम-चमाती जील ये तो बड़ा गढ़ा लगता है देखो बेन एक एतिहासब जंग का मैदान ओके चलो जब नजारे ये नहीं देख सकते तो साइच सिंग का क्या फाइदा सब कोरी में ढखका है हां लेकिन इस कौटिश कह रहा है हां पता नहीं ग्वेन मौसम बिगडता जा रहा है बेन ठीक कहता है हमें वापस जाना चाहि क्या वो फॉक मॉंस्टर है फॉक इसे कैसे हराना है वही करो जो पिछली बार किया था वो मुझे याद नहीं क्या वो ओके फॉक जैसे मूव आले चलो तुम्हें ओफ लो का आक्शन दिखाता हूं चलो चलो ओफ लो कहा हो तुम भेन ध्यान से हां आज के लिए इतने एडवेंचर काती है कोई आइडिया जबें पिछली बार ओफ लो यूज किया था इस बार तो दिख नहीं रहा है यहां क्या कर रहा है हमारे पीछे स्कॉटलेंड आ गया वेल हमें कुछ तो सोचना होगा बस वो मोटा सा धुवा मेरे चौपर से दूर मैप के मुझे गुफा मिली है अच्छी बात है ग्वेन मतलब एक गुफा जहां हम छुप सकते हैं यहां से आधा मील दूर बस वहां तक पहुंचने का रास्ता धुरना होगा तुम्हें कुछ मिला बेन कुशिश कर रहा हूँ ग्रानपा देखते हैं शायद कुछ सौर क्या यह तुम ने बनाया है एक छोटी सी बच्ची ने बनाया था यह कमाल का है और हमारी जान बचा सकता है हम मेरे पूचिश के आप पर कैसे जा सकती है वो क्या था उसकी पूच से कोई सौनिक ब्लास्ट हुआ है जल्दी गाइस बैठ जाओ तुम्हारे बनाव्टी शैतानों से भी डिरावना है वो सब बनाव्टी नहीं है वह सामने तुम्हारी वाली गुफा है क्या रुक जाओ गाइस मैं स्पीड बढ़ा देता हूँ जल्दी करो हुमंगसोर क्या हम बजगे कह नहीं सकते पर यहां ज्यादा देर नहीं रह सकते हमें उस चीज को हराना होगा लेकिन बिना शैरीर वाले को हरा होगे कैसे वैसे हुमंगसोर फॉक को बिजी रख सकता है जब हम चुप-चाप जाकर ले आएंगे हमारा चॉपर हमें पता है चॉपर आप की जान है ताइम आउट होने से पहले हमें अपना काम करना होगा अगर बात नहीं बनी तो हम स्कॉटिश कहानियों के नए मशूर बूद बन जाएंगे ठीक है चलो यह करते हैं मैं ज्यादा देर तक यूमंगसोर बन कर नहीं रह पाऊँगा तुम कर लोगे बिन ठीक है बेख सुनो बेकार बद्बुदार बादल मैं इधर नहीं सोनिक अटेक ये क्या है इस हमने को काम्याब करने के लिए मुझे एक मजबूत पत्थर चाहिए भैय मैं यहां हूँ मोटे गुबारे बादल क्या बात है काम हो गया इसके बाद कभी फंगस लेके पत्थर को हाथ नहीं लगाऊँगा अरे ये क्या ये तो गीला हो गया घटिया गीला दलदल इसमें तो चलना भी मुश्किल है मैंने क्या बिगाड़ा है गीली पैंट वाले पर कोई हमला करता है क्या अब हम स्कॉर दुआ देखने जा सकेंगे क्या ये बहुत भयानक है यह देखने जैसा क्या है तम्हारे पिछवारे को क्या हुआ नीचे जमीन गीली थी अओ पुछ तो हमारी रफ्तार कम कर रहा है अरे ये क्या अब राओ मत बच्चों ये बेबी ऐसे ही चीज़ों के लिए बना है देखते हैं फॉग इसे कैसे सम्हालता है लगता है फॉग इसमर भार ही पाड़ रहा है ये बच्चों चौपर को बचाने के लिए जो भी करना है करो अब तक वीचाज नहीं हुआ वो एंजिन की तरफ गया चलो फिर से उसे लाइट की जरीए इवापरेट करें आप चौपर का अल्टर ब्राइट स्वाट लाइट आउन कर देता हूं ये बेबी क्या नहीं कर सकता कि दरसल इसे इवापरेट करने के लिए हमें धूब की जरूरत पड़ेगी पर उसकी आँके चौंदिया जरूर गई थी हाँ वो अपना काला चश्मा लेने जाएगा तब हम यहां से निकल लेंगे मुझे नहीं लगता ऐसा होगा बेन ओके तो फिर प्लैन भी देखते है क बन जाए क्योंकि मैं चौपर को खोना हैंडल नहीं कर पहूंगा कि अब कर दिया अब चलो यहां से जंदी नहीं कर जाते हैं तोफानी बढ़ रहा है स्पीड बढ़ाईए अओ लगता है वो गुर्ब उस्से में लोटा है एंचिन्स लैंची तुम्हें पावर चाहिए देता हूंगा तुम्हें पावर कोई फाइदा नहीं मेरा चौपर यह समाल नहीं पा रहा है बेंच तुम क्या कर रहे हो एंजिन्स बन पड़ते जा रहे हैं बेंच नहीं तुम्हें तुम्हें कर दोगे बेंच समाज स्कॉडिश वेदा ये बेंच और बुरा संचटका बस्ते और बुरा संचटका यह होप कोरे ने तुम्हें चोट नहीं पहुँचा मैं चीपू ग्रेंटपा बढ़िया यह अच्छी बात है ग्वेन सुचा नहीं था कभी कहुँगा लेकिन मुझे स्कॉडिश पॉस पसंद है मैं हार गया यह नजारा काफी खूबसूरत है तुमने कैसे जाना के लाइटनिंग रौड से काम बन जाएगा मुझे पता था उसे पाव पसंद है और मैंने उसे उव पाव कर दिया पता है तो में एलेक्ट्रॉलिस्स ट्रिगर कर रहे थे जिससे मॉलेक्यूल्स एटम्स बन गए बिल्कुल पता था साइन्स अब चलो स्कूर तो खूमाते है मेरे हिसाब से उसका नाम है स्कॉर्टुर बेन नहीं नहीं वो है स्कॉर्ण आँ को रोल कीज़े स्कॉर्ण और स्कॉर्ण गाइज नजारा बेंट सही कहता है ये इतना खुबसूरत है जैसे दो सेंक्ट्रोनाइस ट्वीन प्रापलर एंजिन स्पावर्ड ये कह रहा हूं कि बेहत कमाल की मशीन है